दोस्तों, आज है पर्यावरण की ये फोर्थ क्लास। तीन वीडियो बन चुकी हैं जो एस सी से आपकी वीडियो बन रही हैं, जो सरकारी स्कूल की किताबें होती हैं, सरकारी स्कूल की किताबें होती हैं, उसका निचोड़ हम लोग करने हैं। दोस्तों, दस नंबर क्वेश्चन आपको मिलेंगे, दस नंबर के क्वेश्चन आपको जो है ना ई वी एस में से मिल जाएंगे, जो अपनी सारी वीडियो रहेंगी ये। और वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं आप लोगों से कुछ क्वेश्चन पुटअप कर लेता हूं, जिनके आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देने हैं बाद में, ठीक है। दोस्तों, मैंने आप लोगों को वन्यजीव अभ्यारण्य पढ़ा दिया था, तो आपको बताना है कि जो बांदीपुर, बांदीपुर, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान जो है दोस्तों वो कहाँ पर स्थित है, ठीक है। ये आप लोगों को कमेंट सेक्शन में आंसर देना है इसका। तो अभी दोस्तों हम लोग बात करेंगे कि हम लोगों ने कितने पार्ट तक कंप्लीट कर लिया था मेरे प्यारे साथियों। हम लोगों ने कर लिया था पार्ट नंबर सात तक, पार्ट नंबर सात तक हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया था। लेकिन एक की पॉइंट है जो कि मैं आप लोगों से पूछना चाहूँगा, जैसे कि मैंने पहला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा और दूसरा क्वेश्चन ये रहेगा आज की वीडियो का, ठीक है। दूसरा प्रश्न आज की वीडियो का ये रहेगा कि जो वन महोत्सव है, वन महोत्सव, ठीक है, इसकी शुरुआत जो है वो कब की गई थी। ये नहीं पूछ रहा हूँ कब से कब मनाया जाता है, ये पूछा है कि इसकी शुरुआत जो है मेरे प्यारे साथियों कब की गई थी, ये आप लोगों से पूछ रहा हूँ यहाँ पे। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखो, हम लोग बात करेंगे सजीवों में जो अनुकूलन होता है वो किस प्रकार से होता है। पहली बात, आपको छोटा दिख रहा होगा लेकिन चीज़ें आपको समझ में बहुत अच्छे तरीके से आ जाएंगी कि सजीवों में जो अनुकूलन होता है मेरे प्यारे साथियों वो कैसे होता है। भाई ऐसे मान लीजिएगा कोई भी आ, मतलब जीव जंतु है तो उनको जीवित रहने के लिए जो है बहुत सारी आवश्यकताएं होती हैं, उनकी नीड्स होती है जीवित रहने के लिए। जिस प्रकार से मनुष्य को जीव जीवित रहने के लिए पानी, हवा, ये सारी चीज़ों की आवश्यकता होती है, भोजन वगैरह की, तो उसी प्रकार जो है जो सजीव व्यक्ति होते हैं, चाहे हमारे मनुष्य हों चाहे हम लोग जो जीव जंतु हों, तो सबके रहने के लिए दोस्तों वातावरण की, पर्यावरण की, है ना, भोजन की, सुरक्षा की और प्रजनन की सबकी आवश्यकता इनको होती है, ठीक है। तो मेरे प्यारे साथियों, सभी जीव अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति अपने पर्यावरण से ही करते हैं और इन आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु जंतु एवं पौधे अपने पर्यावरण के साथ, ठीक है, अपने पर्यावरण के अनुरूप शारीरिक संरचना, कार्य एवं व्यवहार में परिवर्तन कर लेते हैं। यानी कि अगर जैसा परिवेश उनको मिल रहा है तो उसी के अकॉर्डिंग वो ढल जाते हैं। तो इसी को तो कहा जाता है दोस्तों क्या, अनुकूलन, ठीक है। यानी कि ये डेफिनेशन लिख सकते हैं आप लोग कि किसी विशेष वातावरण में सुगमता पूर्वक जीवन व्यतीत करने एवं वंश वृद्धि के लिए जीवों के शरीर में रचनात्मक एवं क्रियात्मक स्थायी परिवर्तन उत्पन्न होने की प्रक्रिया अनुकूलन कहलाती है, ठीक है। चलो हम लोग आपको जो है कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट लिखवा देते हैं। देखो, ये अपनी कक्षा 6, 7, 8 में चलने वाली किताबें हैं, यहाँ से प्रश्न बनेंगे ही बनेंगे। अभी आपको देखना है कि ये तो देखिए वातावरणीय दशाएं हैं, जंतु कौन से हैं, विशेषताएं क्या हैं। अत्यधिक गर्मी, पानी की कमी, रेत का मैदान, अगर ये तीन कंडीशन आपको मिल जाती हैं तो ऐसे स्थिति में क्या होता है, देखो ऊंट भी यहाँ पर रह सकता है, नागफनी, बबूल और धृत कुमारी। अब देखिए ऊंट के जो गद्दीदार पैर होते हैं उसे रेत के मैदान में चलने में सहायता करते हैं और कुबड़ में वसा के रूप में संचित भोजन एवं पानी विषम परिस्थितियों में काम आता है। ठीक है, आप कुबड़ देखें, कुबड़, कुबड़ क्या होता है, कुबड़ में जो है ना पानी आ, हो जाता संचित। ठीक है दोस्तों, नागफनी की जो पंक्तियां हैं, पत्तियां हैं, वो वाष्पोत्सर्जन द्वारा पानी के ह्रास को रोकने के लिए कांटों के रूप में परिवर्तित हो जाती हैं और जड़ें पानी की तलाश में गहराई तक चली जाती हैं और तना जो है वो चपटा एवं गुद्देदार होता है। दोस्तों ये भी आपका एक बहुत अच्छा की पॉइंट है, आप लोग इसको नोट डाउन भी कर सकते हैं। और चलिए साथियों अगला की पॉइंट मैं आप लोगों को बता देता हूं। अब बात करते हैं हम लोग जलीय क्षेत्र की। जलीय क्षेत्र की तो जल की अधिकता, अगर जल की अधिकता होगी मछली मिलेगी, मेंढक मिलेंगे, कमल का फूल, जलकुंभी और सिंघाड़ा। ठीक है, तो मछली का शरीर धारा रेखीय होता है जो तैरने में सहायता करता है। श्वसन हेतु गलफड़े पाए जाते हैं। बहुत सारे प्रश्न दोस्तों एक ही प्रश्न में से बन जाते हैं, यानी कि एक प्रश्न आपका बनेगा कि मछली को तैरने के लिए क्या सहायता करते हैं। दोस्तों आप बताएंगे कि श्वसन जो है वो गलफड़े से लेते हैं, है ना। तो मेंढक के पैरों की अंगुलियों के बीच झिल्ली या पाद जाल होता है। यह जाल मेंढक को जल में तैरने में पतवार की तरह सहायता करता है। जलीय पौधों का तना जो है लंबा, हल्का एवं मुलायम होता है। तने के अंदर जो है वायु कोष्ठ पाए जाते हैं जो इसे तैरने में सहायता भी करते हैं। ठीक है, पत्तियां जो है चिकनी, चपटी व हरी होती हैं। चिकनी पत्तियां पौधों को घास पानी में सड़ने से बचाती हैं तथा चौड़ी व चपटी पत्तियों की सहायता से वाष्पोत्सर्जन व प्रकाश संश्लेषण अधिक होता है। दोस्तों मैं आपको बता दूं जितनी भी ये वीडियो कंप्लीट हो जाएंगी उसके बाद हम लोग जो है ना इसमें से क्वेश्चंस बनाएंगे। क्वेश्चंस बनाकर तब आप लोगों से क्वेश्चन जो है पुटअप किए जाएंगे। अब देखिए बात करते हैं पर्वतीय क्षेत्र की। पर्वतीय क्षेत्र की अत्यधिक ठंड, हिमपात, ढालदार चट्टान। देखो यहाँ पर जो है याक रहेगी, यानी कि जंतु कौन कौन से हो सकते हैं यहाँ पर, याक हो सकता है, पहाड़ी पहाड़ी भालू रह सकते हैं यहाँ पर, पौधे पौधे और जंतुओं की हम लोग बात कर रहे हैं, बकरी, चीड़ और देव देवदार। तो याक की जो त्वचा होती है वो मोटी लंबे बालों से ढकी होती है जो उसे अत्यधिक ठंड से बचाती है, याक जो होती है।
और पहाड़ी बकरी के मजबूत खुर उसे ढालदार चट्टानों पर दौड़ने के लिए अनुकूल बनाते हैं। पहाड़ी वृक्ष जैसे चीड़ का वृक्ष हो गया, देवदार वृक्ष हो गया, है ना, ये शोकाकार होते हैं और इनकी जो शाखाएँ होती हैं वो तिरछी एवं पत्तियाँ सुई के समान होती हैं। भाई आप लोग जब कभी घूमने गए होंगे पहाड़ों इलाके में तो आप लोगों ने वहाँ पर चीड़ के पेड़ देखे होंगे, देवदार के पेड़ ज़्यादा देखे होंगे, ठीक है। तो इससे वर्षा का जल एवं बर्फ इन पर रुकता नहीं है तथा आसानी से फिसलकर गिर जाता है, जो नोकदार उनकी जो पत्तियाँ पंक्तियाँ सॉरी पत्तियाँ होती हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों ने पढ़ लिया, इसमें से भी आपका एक दो नंबर का जरूर मिल जाएगा आपको। लेकिन अब हम लोग देखते हैं कुछ चीज़ों के अर्थ क्या होते हैं। जैसे आवास है, आवास को क्या कहते हैं भाई, रहने का स्थान या घर को हम लोग आवास कहते हैं। घटक कहते हैं हम लोग हिस्से को। मांसाहारी जो मांस खाता है, निर्जीव जिसमें जीवन ना हो, विकिरण होता है जो फैलना होता है। दोस्तों उत्पादक किसको कहते हैं, जो पैदा करता है, उत्पादक कहते हैं पैदा करने वाले को। उपभोक्ता कहते हैं उपभोग यानी कि खाने वाले को। सजीव जिसमें जीवन हो। अपमार्जक किसको कहते हैं कि मृत जीवों को खाकर स्वच्छता करने वाला। शाकाहारी साग सब्जी के रूप में जो चीज़ें खाता है। प्रकाश संश्लेषण की बात करते हैं कि वह रासायनिक क्रिया जिसमें पौधे सूर्य के प्रकार की उपस्थिति में हाँ CO2 की सहायता से भोजन का निर्माण करते हैं, वो प्रकाश संश्लेषण कहलाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हम लोग अगला की पॉइंट ले लेते हैं। इससे पहले हाँ इससे पहले इससे आगे बढ़ने से पहले मैं आपको छोटा सा की पॉइंट बता देता हूँ। यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिख लेना इसको, इंपॉर्टेंट। दोस्तों मौसम से अनुकूल बनाए रखने के लिए जो पक्षी है वो हिमालय के बर्फीले क्षेत्रों जैसे कि साइबेरिया हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, है ना, यहाँ से जो है हज़ारों किलोमीटर की यात्रा करके हमारे देश से आते हैं और इनको हम लोग जो कहते हैं प्रवासी, प्रवासी पक्षी कहते हैं। तो प्रवासी पक्षी किसको कहा जाता है, जो हज़ारों किलोमीटर दूर की आ, आ, दूर से जो है हमारे देश में आते हैं उनको प्रवासी पक्षी कहा जाता है। चलेगा, अब इसके बाद जो है पाठ नंबर आपका दोस्तों यहाँ पर आ जाता है। पाठ का नाम मैं आपको लिखा देता हूँ। पाठ नंबर आपका होगा यहाँ पे नौ नंबर, ठीक है। पर्यावरणीय प्रदूषण, पर्यावरणीय प्रदूषण। अब दोस्तों पहली बात, प्रदूषण किसको कहा जाता है? देखो पर्यावरण के विभिन्न घटक जैसे कि आपका जल, वायु, मिट्टी, है ना, इसमें होने वाले जो अवांछनीय परिवर्तन हैं जिनका जीवधारियों एवं अन्य घटकों पर हानिकारक प्रभाव पड़ता है, उसको ही तो हम लोग पर्यावरण सॉरी उसको ही तो हम लोग प्रदूषण कहते हैं, ठीक है। अब दोस्तों जो प्रदूषण होता है आपका, वो जल प्रदूषण की बात हम लोग पहले कर लेते हैं। जल प्रदूषण के बारे में क्या होता है, तो इसमें जैसे कि आपका आ, पहली बात तो उद्योगों के द्वारा भी हो सकता है जल प्रदूषण, जो मानव की क्रियाएं होती हैं, दैनिक क्रियाएं, उसके माध्यम से भी हो सकता है, है ना, और जो कृषि के कीटनाशक दवाएं हैं उससे भी हो सकता है, ठीक है। तो हम लोग जो है मेन इंपॉर्टेंट चीज़ जो है इसमें पढ़ने वाले हैं।
देखिएगा हम लोग पढ़ेंगे कि जल जनित जो बीमारियां हैं उसके बारे में समझ लेते हैं। देखो ये है जल जनित बीमारियां बीमारियां। पेचिस, पेचिस जो है दोस्तों वो अमीबा के द्वारा होती है, ठीक है। ये कैसे फैलती है भाई? देखो पेचिस हो गया, अतिसार हो गया, अतिसार जीवाणु द्वारा, टाइफाइड भी जीवाणु द्वारा, पीलिया भी विषाणु द्वारा, हैजा जो है जीवाणु द्वारा। तो ये जितने भी रोग हैं वो आपके जल के द्वारा होते हैं। कौन कौन सा? पेचिस भी जल के द्वारा होती है, अतिसार भी जल के द्वारा, टाइफाइड भी, पीलिया भी, हैजा भी। तो एकत्रित जल में मच्छर की प्रजातियां जैसे कि एडीज और एनाफिलीज आदि पनपती हैं, जो डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया रोगों जैसों की वाहक होती हैं। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, अब हम लोगों को क्या है, जल को इकट्ठा नहीं होने देना है। देखिएगा जल जनित रोगों से बचाव क्या है, अपने परिवेश को स्वच्छ रखें, सबको पता है, आसपास जो ना कूड़ा कचरा एकत्र ना होने दें। पानी के लिए यानी कि पानी पीने के लिए स्वच्छ जल का प्रयोग करें और ढककर पानी को रखें। अपने आसपास जल एकत्रित ना होने दें। मच्छरदानी का प्रयोग करना, सोने पर रोग होने पर चिकित्सक से दवाई लेनी है, उसकी सलाह भी लेनी है, ठीक है। अब दोस्तों ये वाला की पॉइंट देख लीजिएगा, इसकी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप लोग कि मिनी माता रोग जो है वो जापान देश के कुमामोटो क्षेत्र की एक कंपनी चिस्सो चिस्सो कॉरपोरेशन ने 1932 से 1986 के बीच पारे को अपशिष्ट के रूप में मिनी माता खाड़ी में फेंक दिया, ठीक है। और इससे खाड़ी के जल का जो प्रदूषण है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया। खाड़ी के मछलियों में यह पारा जो है जहर के रूप में प्रवेश कर गया और इन मछलियों को खाने से लगभग तीन हज़ार लोग प्रभावित हुए, जिनके हाथ पैर मुंह सुन्न होना, संवेदन में गड़बड़ी, हाथ पैर की गति में अभाव हो गया, मतलब फालिज जैसे लक्षण दिखाई देने लगे। बहुत से लोग इस बीमारी से मृत्यु भी हो गई और यह बीमारी पहली बार जो है मिनी माता खाड़ी के आसपास रहने वाले लोगों में देखी गई। इस कारण जो है इसको मिनी माता रोग के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में भी आप लोगों को बहुत सारी जानकारी देखने को मिली होगी और नेक्स्ट वीडियो आप लोगों के लिए जल्दी आने वाली है और उसके बाद मैं आपको पूरी किताब एक साथ भी कराऊंगा, ठीक है। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही काफ़ी है। Thank you so much. बने रहिएगा अपने चैनल पर, नेक्स्ट वीडियो के लिए सब्सक्राइब कर लें। Thank you.